नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट Investment में। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को दो स्टॉक्स के बारे में इंफॉर्मेशन देने वाला हूं, जिसमें से कि एक स्टॉक ने दो धमाके एक साथ कर दिए हैं, बोनस और प्लस स्प्लिट एक साथ इस कंपनी ने डिक्लेयर कर दिया है और इसके साथ साथ एक दूसरी कंपनी ने बोनस डिक्लेयर किया है। तो इन दोनों कंपनियों के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ मैं शेयर करना चाहता हूं। एक चीज़ हमेशा ध्यान में रखिएगा कि केवल बोनस या स्प्लिट या डिविडेंड के लिए ही इन्वेस्टमेंट नहीं करनी चाहिए। पहले स्टॉक के बारे में फंडामेंटली जान लेना चाहिए कि स्टॉक में फ्यूचर में कैश जनरेट करने का या आपके लिए प्रॉफिट जनरेट करने के लिए कैपेबिलिटीज़ हैं या नहीं, वो कंपनी अच्छी है या नहीं। तो चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। तो जो सबसे पहले कंपनी है उसके प्रोज कुछ बताना चाहूँगा आप लोगों को। कंपनी ने अपने डेट जो है रिड्यूस किए हैं। Company is almost debt free, जो कि बहुत बड़ी बात है। छोटी कंपनियां हैं दोनों के दोनों, और साथ ही साथ कंपनी का डिविडेंड पे आउट रेशियो काफ़ी अच्छा खासा है। हाल ही में कंपनी ने दो सौ रुपये पर शेयर डिविडेंड जो है डिक्लेयर किया था। अच्छा खासा डिविडेंड भी इसके शेयरहोल्डर को मिल चुका है। लेकिन अगर कॉन्स की बात की जाए तो अपनी जो इसकी बुक वैल्यू है उससे थोड़ा सा प्रीमियम वैल्यूएशन पे मिल रहा है, और साथ ही साथ सेल्स ग्रोथ कंपनी का जो एवरेज है पिछले पाँच सालों का थोड़ा सा कम है। कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन देखेंगे तो 5,521 करोड़ रुपए का, और 52 वीक का हाई देखेंगे तो अठारह हज़ार चार सौ उनहत्तर रुपये का है, और 52 वीक का लो आप लोग देख सकते हैं तीन हज़ार नौ सौ पचास रुपये का। डिविडेंड यील्ड 0.95 परसेंटेज की है और पाँच रुपये की फेस वैल्यू वाला ये शेयर है। इसी पाँच रुपये की फेस वैल्यू को दो रुपये की फेस वैल्यू में कन्वर्ट किया जा रहा है, और इसीलिए मैंने लिखा था फाइव इंच टू टू, यानी कि इसको तोड़ा जा रहा है पाँच रुपये की फेस वैल्यू से दो रुपये की फेस वैल्यू में, और जो रेजिडुअल वैल्यू रहेगी वो आपके अकाउंट में कंपनी के द्वारा एडजस्ट कर दी जाएगी बाय ट्रांसफरिंग मनी। साथ ही साथ यहाँ पे इस कंपनी की अगर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखेंगे तो 25% का, जो कि बहुत ही अच्छा खासा है। रिटर्न ऑन इक्विटी 20% का है, और प्रॉफिट ग्रोथ अगर देखे जाए तो 16% की, नेट एनुअल प्रॉफिट 141 करोड़ रुपए का और डेट मात्र 18 करोड़ रुपए का है। यानी कि ये कंपनी एक डेट फ्री कंपनी है, जो कि मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूँ। साथ ही साथ अगर कंपनी के नाम की बात करें तो Tide water oil company India limited company का नाम है। कंपनी क्या करती है, लुब्रिकेंट्स मैन्युफैक्चरिंग करती है। आप लोगों ने जैसे बाइक में यूज़ किए होंगे लुब्रिकेंट्स, तो वीडोल करके एक ब्रांड है, वो इसी कंपनी का है, वीडोल ब्रांड। तो जो कि बाइक्स में किसके लिए काम आता है, लुब्रिकेशन के लिए काम आता है। यहाँ पे क्लियरली मेंशन भी कर रखा है कि कंपनी जो है मैन्युफैक्चरिंग और मार्केटिंग करती है लुब्रिकेंट्स की। Tide water oil company India limited company का नाम है। कंपनी की यहाँ पे सेल्स और ऑपरेटिंग प्रॉफिट ये चीज़ें हम लोग चेक कर लेते हैं। तो यहाँ देख लीजिए 2020 में कंपनी का जो सेल्स था 1317 करोड़ रुपए का। 2021 में थोड़ा सा डिक्रीज़ हुआ एक हज़ार दो सौ अट्ठावन करोड़ रुपए का। और आप लोगों को पता है कोरोना की वजह से ये सारी चीज़ें हुई, लेकिन कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट इंक्रीज़ हुआ है विद कंपैरिजन टू 2020। वो कैसे, ये देख लीजिए। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 138 करोड़ रुपए का था 2020 में, जो कि इंक्रीज़ होके 2021 में हो गया एक सौ चौंसठ करोड़ रुपए का। टाइड वाटर ऑयल कम, इंडिया लिमिटेड कंपनी का नाम है। तो यहाँ पे देखेंगे तो कंपनी की परफॉर्मेंस अच्छी खासी है और share holding pattern, share holding pattern भी कंपनी का अट्रैक्टिव है, क्योंकि DII की अच्छी खासी शेयर होल्डिंग यहाँ पे बनी हुई है। प्रमोटर के पास 57 परसेंटेज, FII 0.59, DII 10.89 और वहीं पब्लिक की बात की जाए तो 28.77 परसेंटेज की यहाँ पे शेयर होल्डिंग है पब्लिक के पास। और साथ ही साथ यहाँ पे हम बात करेंगे कंपनी के बोनस और split के बारे में और डेट के बारे में भी बात करेंगे। तो 23 जुलाई उससे पहले या 23 जुलाई उससे पहले आप लोगों को खरीदने होंगे, क्योंकि एक्स डेट है यहाँ पे 26 जुलाई के दिन और 24 और 25, 24 और 25 क्या है, सैटरडे और संडे। सैटरडे संडे आप लोगों को पता है ट्रेडिंग होती नहीं है, तो आप लोगों को 23 जुलाई या उससे पहले खरीद लेना इस शेयर को, अगर आप लोगों को एलिजिबल होना है इस कंपनी के बोनस और कंपनी के split के लिए। तो धांसू ये न्यूज़ है क्योंकि वन इंच टू वन का बोनस, यानी कि एक शेयर अगर आपके पास है कंपनी का तो एक आपको फ्री में मिल जाएगा और फाइव रुपीज़ की फेस वैल्यू से टू रुपीज़ की फेस वैल्यू में कन्वर्ट किया जा रहा है, तो यहाँ पे भी एक शेयर पे एक शेयर फ्री मिल जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अगर आपके पास एक शेयर है तो वो टोटल फोर शेयर में कन्वर्ट हो जाएगा आप लोगों का। अगर पहले बोनस भी मिलता है और उसके बाद split मिलता है तो पहले एक शेयर से एक शेयर फ्री मिला तो टोटल टू शेयर्स हो गए और टू शेयर्स को फिर टू, टू शेयर एक्स्ट्रा मिलेंगे split के रूप में, तो टोटल फोर शेयर हो जाएंगे। तो एक शेयर के बदले आप लोगों को चार शेयर मिल जाएंगे। लेकिन करंट मार्केट प्राइस भी इसी रेशियो में एडजस्ट हो जाता है। और आप लोग देख लीजिए 16 तारीख के दिन यहाँ पे अपर सर्किट लगता हुआ दिखाई दिया था Tide water oil company India limited में, और 5% का यह अपर सर्किट लगा था। पिछले एक से दो साल के दौरान ही कंपनी ने अच्छे खासे रिटर्न्स भी अपने शेयरहोल्डर के लिए जनरेट करके दिए हैं और पिछले एक साल में देख लीजिए 276% का रिटर्न जनरेट कर, करके दिया है अपने शेयरहोल्डर को। तो ये पहली कंपनी थी जिसने कि बोनस और प्लस split दिया। और कंपनी ने यहाँ पे देख लीजिए आप लोग दो सौ रुपये का डिविडेंड भी दिया था, जिसकी एक्स डेट थी 19 जुलाई 2021, जो कि पहले ही आप लोगों तक इन्फॉर्मेशन पहुंचा दी गई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरी कंपनी जो कि अगेन एक छोटी सी कंपनी है, इस कंपनी ने वन इस टू वन का बोनस डिक्लेयर किया, यानी कि अगर आपके पास कंपनी का एक शेयर है तो एक फ्री में मिल जाएगा, हज़ार शेयर है तो हज़ार फ्री में मिल जाएंगे। यहाँ पे देखेंगे कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन है 270 करोड़ रुपए का। वहीं अगर बात करें 52 वीक के हाई 403 रुपए का और 52 वीक का लो मात्र 48 रुपए का है और अपने 52 वीक के करीब ये शेयर ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा है। 10 रुपए की फेस वैल्यू वाला ये शेयर है और कंपनी का नाम है मान एल्युमिनियम लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, आर ओ सी ही है 21% का, रिटर्न ऑन इक्विटी 25% का, डेट देखेंगे 73 करोड़ रुपीस का और profit after tax 14 crore rupees का है यहाँ पे। और प्रॉफिट ग्रोथ देखेंगे तो 94 परसेंटेज की, तो कंपनी की प्रॉफिट ग्रोथ काफ़ी अच्छी है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। चलिए मान एल्युमिनियम लिमिटेड, जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले ही बताया कंपनी का नाम है। कंपनी एल्युमिनियम के बिजनेस में काम करती है, मैन्युफैक्चरिंग करती है। और यहाँ पे देख लीजिए क्या क्या मैन्युफैक्चरिंग करती है। Manufacturing and trading of aluminium profiles, aluminium ingots, aluminium billets and other related activities. तो मान एल्युमिनियम लिमिटेड कंपनी का नाम है, छोटी सी कंपनी। कंपनी की सेल्स देखेंगे तो 2020 में 524 करोड़ रुपए की थी, जो कि डिक्रीज होकर 2021 में 403 करोड़ रुपए की हो गई। लेकिन वहीं कंपनी ने अपने एक्सपेंसेस को बहुत तेज़ी से कम किया है और कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट अगर आप लोग देखें यहाँ पे तो जो कि 2020 में मात्र 12 करोड़ रुपए का था, 2021 में बढ़ के ये 24 करोड़ रुपए का हो गया। अपने आप में ये बहुत बड़ी बात है कि कंपनी ने इतने ज़बरदस्त यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट बना के दिए हैं और यहीं से ही पता लगता है कि कंपनी का बिजनेस अच्छा खासा चल रहा है। Share holding pattern, share holding pattern यहाँ पे थोड़ा सा जो डिफेंसिव इन्वेस्टर है उनके लिए थोड़ा सा यहाँ पे मुश्किल होने वाला है, क्योंकि आप लोगों को पता है यहाँ पे DII और FII ने बिल्कुल भी Investment नहीं कर रखा है, क्योंकि एक छोटी सी है कंपनी है और वन इस टू वन का Bonus इसने डिक्लेयर किया है। इसकी भी एक्स डेट मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ और कब जाके आप लोगों को एटलीस्ट खरीद लेना चाहिए कि आप लोगों को काफ़ी बेनिफिट यहाँ पे हो। तो साथ ही साथ यहाँ पे देखेंगे प्रमोटर के पास 65% और पब्लिक के पास 34% की शेयर होल्डिंग है। एक चीज़ कहना चाहता हूँ, शेयर्स को बाय करने के लिए, सेल करने के लिए आप लोगों के पास एक डीमैट अकाउंट होना बहुत ज़रूरी है। और डीमैट अकाउंट ओपन करने के लिए हमने चार लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, Upstox, Zerodha, Angel Broking and aliceblue। चारों के लिंक पे क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें और एंजॉय करें चारों की सर्विसेज। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देख लीजिए Maan aluminium limited one inch to one का Bonus डिक्लेयर किया है, जिसकी कि एक्स डेट कब है, 2 अगस्त 2021। अब मैं एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, 2 अगस्त से पहले यानी कि 1 अगस्त के दिन और 31 जुलाई के दिन, ये दोनों दिन हैं सैटरडे और संडे, यानी कि ट्रेडिंग होगी नहीं। तो आप लोगों को एटलीस्ट 30 जुलाई या उससे पहले इस शेयर को ले लेना है अगर आपको इसके Bonus के लिए एलिजिबल होना है तो। याद रख लीजिएगा 30 जुलाई या उससे पहले आप लोगों को ये शेयर ले लेना है बेनिफिट उठाने के लिए। तो ये दो शेयर थे जो आप लोगों को बताने थे। और यहाँ पे देख लीजिए मान एल्युमिनियम लिमिटेड जो कि प्रीवियस क्लोजिंग डे तीन सौ पचानवे रुपये पे ये क्लोज हुआ और पिछले एक साल के दौरान कंपनी ने Multibagger रिटर्न दिए हैं 628% के, जो कि बहुत बड़ी बात है। 628% यानी कि 6 टाइम्स से भी ज़्यादा कर दिया अपने शेयरहोल्डर के पैसों को, जो कि बहुत बड़ी एक बात है। तो ये दो शेयर थे जो कि आप लोगों को बताने थे Bonus के बारे में, Split के बारे में। जी हाँ दोस्तों, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा, स्टॉक कैसे लगे। मुझे लगता है कि दोनों स्टॉक में पोटेंशियल है जो कि लॉन्ग टर्म में पैसे भी जनरेट कर सकते हैं, प्रॉफिट भी जनरेट कर सकते हैं आप लोगों के लिए। और Bonus और Split से तो धमाके इन्होंने कर ही दिए हैं। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बगल में जो बेल का आइकन है उसे प्रेस कर दीजिएगा। इससे होगा क्या कि शेयर मार्केट की लेटेस्ट अपडेट आप लोगों तक पहुंचती रहेंगी और हम लोगों को भी इंकरेजमेंट मिलेगा और अच्छे अच्छे वीडियोस बनाने के लिए। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।